स्टार प्लस पर आने वाला सबसे पॉपुलर शो गुम है किसी के प्यार में के बारे में। फ्रेंड्स, आखिरकार आने वाले एपिसोड में सई की एंट्री चौहान निवास में विराट के साथ होती नजर आएगी, क्योंकि विराट भी चाहता है सई सभी के साथ चौहान निवास में रहे, क्योंकि विराट को पता चल चुका है पत्रलेखा ने विनायक को रानी और जादूगरनी की कहानी सुना के सई से दूर किया है। तभी विराट सोचता है सई ठीक कह रही थी कि विनायक के दिमाग में किसी ने ये बात डाली है रानी और जादूगरनी की, इसलिए विनायक मुझे जादूगरनी समझता है। तभी विराट पत्रलेखा पर बहुत गुस्सा करता है, क्योंकि पत्रलेखा कुछ भी उल्टी सीधी हरकतें करती रहती है और कहती है इसमें मेरी क्या गलती है। तभी विराट कहता है तुम कब गलत होती हो पत्रलेखा, तुम कुछ गलत करती ही नहीं हो, वो तो अपने आप ही सारी बातें हो जाती है। ऐसा कह के विराट बहुत गुस्सा करता है पत्रलेखा पर। ये सब सुनने के बाद पत्रलेखा फिर से वही हरकत करके विराट को डराने की कोशिश करती है। विराट मुझे तभी मर जाने दिया होता, क्यों बचाया तुमने मुझे, बचा के गलती की है ना, तो मैं तुम्हारी वो गलती भी सुधार देती हूँ। ऐसा कह के विराट की गन निकालने की कोशिश करती है। तभी विराट कहता है सबसे पहली बात, बार बार मुझे मरने की धमकी देना बंद करो, क्योंकि बहुत दिनों से तुम्हारा ये सब नाटक देख रहा हूँ और सच कहूँ तो तुम्हें झेल रहा हूँ और मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा कोई मेरे बेटे के मन में जहर भर रहा है। हाँ फ्रेंड्स, विराट ने पत्रलेखा को ऐसा सुनाया कि पत्रलेखा विराट से कहने लगी मुझे पता है तुम मुझसे प्यार नहीं करते हो, लेकिन मुझे ये जानना है कि तुम मुझसे नफरत तो नहीं करते हो ना। हाँ फ्रेंड्स, विराट का तो पता नहीं, लेकिन जब भवानी काकू को सच का पता चलेगा कि पत्रलेखा ने ही विनू को रानी और जादूगरनी की कहानी सुना के डराया है तो भवानी काकू जरूर पत्रलेखा से नफरत करने लगेगी। अब आने वाले एपिसोड में भवानी काकू और सई मिलके पत्रलेखा को कौन सा शॉक देने वाले हैं, यह देखना काफी मजेदार होने वाला है। फ्रेंड्स, व्हिडिओ पसंद आया तो व्हिडिओ को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए। कल फिर मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।